नमस्कार, स्वागत है आपका Chunav Aaj Tak पर। मैं हूं रवीश पाल सिंह। मध्य प्रदेश में shivraj singh chauhan के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी ने जहां एक तरफ जीत दर्ज की है प्रचंड बहुमत, तो वहीं दूसरी तरफ kamalnath के नेतृत्व वाली कांग्रेस को बहुत बुरी तरीके से हार का मुंह देखना पड़ा। लेकिन अब इस बीच में सवाल उठने लगे हैं कि क्या समय आ गया है kamalnath को कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष पद से इस्तीफा देने का। हालांकि इस बीच में kamalnath ने आज एक बड़ी बैठक बुलाई थी भोपाल में। ये बैठक बुलाई गई थी कांग्रेस के उन सभी प्रत्याशियों की जिन्होंने हालिया संपन्न विधानसभा चुनाव लड़ा था। इसमें वो प्रत्याशी भी शामिल थे जो चुनाव जीत करके अब विधायक बन गए हैं और वो प्रत्याशी भी शामिल थे जो चुनाव हार गए हैं। अब ये हार का मंथन था जिसमें एक तरीके से विधायकों के सामने या प्रत्याशियों के सामने हारे हुए कांग्रेस ने यह मंथन किया कि इतनी बड़ी हार आखिरकार मध्य प्रदेश में कैसे हो गई, जमीन पे तो हमें ऐसा कुछ दिखा ही नहीं था। अब हार सामने आई तो फिर मंथन के नाम पर ई वी एम पर दोष मढ़ाई जो है वो शुरू हो गई। इस बैठक में ज्यादातर प्रत्याशियों ने यह कहा है कि विधानसभा चुनाव अगर वो हारे हैं तो उसके पीछे एक बड़ी वजह है कि ई वी एम के साथ कोई छेड़खानी जरूर हुई है, ई वी एम की वजह से कांग्रेस चुनाव हार गई है, यानी ई वी एम का भूत एक बार फिर निकल के सामने आ गया है। इस बैठक में शामिल जो विधायक थे, जो प्रत्याशी थे कांग्रेस के, हमने उनसे बात की और उनसे जानने की कोशिश की कि बैठक में क्या हुआ, क्या कोई नए दिशा निर्देश दिए गए, हार के कारणों पर अगर समीक्षा हुई तो क्या जिम्मेदारी तय हुई किसी की। ये तो नहीं हुआ, लेकिन हाँ ई वी एम पे दोषारोपण जरूर हुआ। सुनिए एक बार आप, कमलेश्वर पटेल हैं, दूसरे तमाम वो लोग हैं सिमरिया से जो जीत करके आए हैं अभय मिश्रा, वो क्या कुछ बता रहे हैं ई वी एम के बारे में और इस बैठक के बारे में, जरा वो सुनिए।
देखिए, सरकारी तंत्र का एक तरफा दुरुपयोग, दूसरा ई वी एम पे भी प्रश्न चिन्ह है, क्योंकि काउंटिंग के टाइम में भारतीय जनता पार्टी का जो काउंटिंग एजेंट था वो कैसे मशीन खुलने से पहले ये बोल सकते हैं कि इस पोलिंग में हमें इतना मत मिलेगा और उतना ही मत निकलता था। भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी चुनाव के बाद अपने आप को हारे महसूस कर रहे थे, उनके कार्यकर्ता हारे महसूस कर रहे थे, और रिजल्ट के दो दिन पहले ऐसा क्या हो गया कि पोलिंग बार और किस विधानसभा क्षेत्र में कितने से जीत होगी, ऐसा कैसे हो सकता है?
बात तो निकल के आई गई है कि जब तक ये जैसे जापान है, यूरोप है, सब जगह वहाँ उनके आदमियों की भी कमी है, इसके बाद भी बैलेट पे वोट हो रहा है। जब चंद्रयान को कंट्रोल किया जा सकता है यहाँ से, तो ई वी एम का सिस्टम बड़ा क्लियर है।
कहीं कहीं धोखा हो गया इनको। अच्छा, ये ऐसा नहीं कर रहे हैं कि केवल bjp को, मतलब कुछ सीटें जानबूझ के छोड़ भी रहे हैं, जैसे पब्लिक में नहीं लगे, जैसे kamalnath जी के यहाँ जिता देंगे इस सीट को, जानते हैं जिसमें हल्ला होगा, जिसमें पब्लिक एक्सेप्ट नहीं करेगी। पहले इनके पास आई I T N और बहुत पढ़े लिखे लोगों की टीम है जो पूरा रिसर्च पे काम करती, और रिसर्च करने के बाद कहाँ पर जिताना है, कहाँ किसको वो करना है, और कुछ ही अपने पार्टी के लोगों को भी हरवाते हैं।
प्रदेश अध्यक्ष के पद को लेकर कोई बात
ये ये कुछ अपने पार्टी के लोगों को भी हरवाते हैं ई वी एम, ताकि एक मैसेज भी जाए और जिसको मन से सेट कर रखा है।
जी क्या हराया गया है क्या नरोत्तम मिश्रा को भी आपके?
टोटल टोटल ये ई वी एम का खेल है, इन्हीं लोगों ने कुछ खेल किया होगा ऊपर से।
तो आपने इन दोनों नेताओं को सुना कांग्रेस के। ये जो बैठक बुलाई गई थी दरअसल ये हार की समीक्षा बैठक थी, मंथन था। इस बैठक के बाद kamalnath दिल्ली रवाना हो चुके हैं। छह दिसंबर को उनकी मुलाकात होनी है कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से। उसके बाद माना जा रहा है कि मध्य प्रदेश में जो कांग्रेस का नेतृत्व है उसे लेकर के कांग्रेस कोई बड़ा फैसला कर सकती है। हाल फिलहाल में kamalnath जो है वो सर्वे सर्वा है मध्य प्रदेश कांग्रेस के, उन्हीं के चेहरे पर पूरा चुनाव लड़ा गया था। kamalnath को मुख्यमंत्री पद का दावेदार भी कांग्रेस के सभी नेताओं ने साबित कर दिया था, बता दिया था, और उनकी जीत के पोस्टर तक लग गए थे। लेकिन अब नतीजे सबके सामने हैं। नतीजों में कांग्रेस की बुरी हार हुई है। भारतीय जनता पार्टी ने अट्ठारह सालों की सरकार के बावजूद एक सौ तिरसठ सीटों के प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बनाने का रास्ता साफ कर लिया है। ऐसे में देखना अब यह है कि कांग्रेस आलाकमान मध्य प्रदेश में कांग्रेस के नेतृत्व को लेकर के, प्रदेश अध्यक्ष के पद को लेकर के क्या जल्द ही कोई फैसला लेता है, या फिर kamalnath को ही फिलहाल मध्य प्रदेश में कांग्रेस का अध्यक्ष पद जो है वो जारी रह सकता है, उन्हें ही रहेगा, उनके साथ ही रहेगा, इस पर कोई फैसला होता है।